Daily, weekly और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 2 मई 2022 मंडे से 8 मई 2022 संडे तक के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। यह साप्ताहिक राशिफल लग्न आधारित होता है, यानी कि आपके लग्न पे आधारित होता है। आपके लग्न से प्रमुखतः चंद्रमा की क्या गति रहेगी पूरे हफ्ते, उसके हिसाब से क्या योग बनेंगे, क्या परिस्थितियां बनेंगी, उसके लिए एक सामान्य सा विश्लेषण होता है। यदि आपको अपना लग्न नहीं पता तो आप अपनी राशि से भी इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। हर लग्न के साथ उपाय भी बताया जाएगा। तो शुरुआत करते हैं आने वाले हफ्ते के साप्ताहिक राशिफल का मेष लग्न के साथ। मेष लग्न के लिए 2 मई की सुबह करीबन पाँच साढ़े पाँच के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और लग्न से दूसरे स्थान पे यानी कि टॉरस में आके स्थापित हो जाएंगे और 4 मई शाम के करीब चार साढ़े चार बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का दूसरे भाव में आना अच्छा तो होता ही है, क्योंकि एक धन भाव है और धन आगमन का सूचक होता है, और उससे अच्छी चीज़ है कि यहाँ पर चंद्रमा उच्च के रहेंगे। आपके लिए चंद्रमा जब भी दूसरे भाव में आते हैं तो पैसों के लिए कुछ ना कुछ अच्छा ज़रूर दे के जाते हैं, या तो संयोग बना देते हैं, योग बना देते हैं, या पैसे की प्राप्ति भी हो जाती है। अपना उच्च का स्थान है उनका, चंद्रमा का, इसलिए यहाँ पे बहुत अच्छे रिजल्ट अवश्य देते हैं। दूसरा, लग्न के स्वामी की लाभ स्थान से दृष्टि रहेगी। लग्न के स्वामी मंगल एक्वेरियस में बैठे हैं और वहाँ से चौथी दृष्टि डालेंगे चंद्रमा पर। ये अपने आप में एक धन योग है, लाभ योग है। तो पैसे के लिए हफ्ते का शुरुआती समय आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। कुछ भी पैसों से संबंधित काम अटक रहे थे वो आपके पूरे हो सकते हैं, पैसा आ सकता है। मंगल से चौथे घर में बैठे हैं, यानी कि घर में भी खुशी आएंगी, घर में भी पैसा आएगा। चंद्रमा बुध के साथ बैठे हैं यहाँ पर। बुध तीसरे भाव के स्वामी हैं। यात्रा पर पैसा खर्च हो सकता है हफ्ते की शुरुआत में ही। साथ ही में पैसा किसी को उधार मत दीजिएगा, वरना थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि अपने करियर को आपको थोड़ा सा और अपडेट करना पड़ेगा, यानी कि अपने करियर रिलेटेड स्किल्स को थोड़ा अपडेट करेंगे और तो आपके लिए आने वाले समय में बेहतर रहेगा। दशांशा के हिसाब से बाहर से संबंधित कुछ काम करते हैं, सोशल मीडिया से संबंधित कुछ काम करते हैं तो आपके लिए लाभ होगा।
लव लाइफ की बात करूं तो जो प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको सुलझाने के लिए हफ्ते का शुरुआती समय सबसे अच्छा है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से पैसों को लेकर, क्योंकि एक अविश्वास की भावना आ जाती है जब पैसों की बात आती है दोनों के बीच में, तो जो मनी मैनेजमेंट है उसके लेकर, उसके कारण से थोड़ी बहुत लड़ाई, थोड़े बहुत झगड़े हो सकते हैं। सेहत की बात करूं तो आपको लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय हार्डवर्क का है, जितना हार्डवर्क करेंगे हफ्ते की शुरुआत में अच्छे रिजल्ट आपको अवश्य मिलेंगे, भाग्य का साथ मिलेगा। कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है अच्छा करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दसवां स्थान और ग्यारहवां स्थान दोनों ही अत्यंत बली है, तो कार्य क्षेत्र से लाभ प्राप्ति हो सकती है। चार मई शाम के करीबन चार साढ़े चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे, लग्न से तीसरे में आके बैठ जाएंगे, यानी कि Mithun Rashi में। और सात मई सुबह के करीबन पाँच बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से तीसरे घर में। चंद्रमा का तीसरे घर में आना अच्छा ही होता है, काफ़ी आप एक्टिव रहेंगे, अपने रुके हुए कार्य पूरे करेंगे। कुछ यात्राएं जो बच रही थी वो पूरी करनी पड़ सकती हैं। भाई बहनों से संबंधों में यदि प्रॉब्लम आ रही थी वो ठीक होगी, लेकिन दोस्तों को पैसा उधार ना दें और साथ ही में दोस्तों से अपने घर के सीक्रेट्स, अपने पर्सनल लाइफ के सीक्रेट्स इस समय शेयर ना करें, वरना थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आपको आगे चलकर हो सकती है। नवामसा कुंडली बता रही है थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहेगा और फ्रस्ट्रेशन ज़्यादा रहेगा। दशांशा के हिसाब से यदि आप कम्युनिकेशन से जुड़ा, टीचिंग से जुड़ा कुछ काम करते हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में है, ये समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ की बात करूं तो थोड़ा विश्वास और बढ़ाइए एक दूसरे पर, विश्वास की कमी दिख रही है इस समय में, विश्वास पर काम करना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से यदि आपको अपना कोई पॉइंट अपने लाइफ पार्टनर को बताना है तो अथॉरिटी के साथ बताइए, कॉन्फिडेंट होके बताइए। आप कुछ भी ऐसे ही कह देते हैं इसलिए आपके लाइफ पार्टनर आपकी बात पर ज़्यादा ध्यान नहीं देते। सेहत की बात करूं तो सर से संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, भाग्य का साथ तो मिलेगा लेकिन आपकी सोच थोड़ी नकारात्मक रहेगी, उसका एक नेगेटिव प्रभाव आपके स्टडी लाइफ पर पड़ सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका सातवां स्थान और आठवां स्थान बली है। आपसे मैं यही कहूँगा कि बिजनेस करते हैं तो कोई बहुत बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट ना करें।
सात मई सुबह के करीबन पाँच बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से चौथे भाव में बैठ जाएंगे अपनी ही राशि में, यानी कि kark Rashi में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का कर्क में आना और चौथे घर में आना अच्छा होता है, लेकिन जैसा मैं हर बार बताता हूँ कि यहाँ पे कारको भावनाशाय दोष लगता है, तो आपके माता जी की सेहत, आपकी मानसिक सेहत पर थोड़ा नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। बृहस्पति की दृष्टि रहेगी जो विपरीत राजयोग बना रहे हैं, ये एक अच्छी चीज़ है। कुछ काम जो आपके अटक रहे थे, थोड़ा सा प्रयास करेंगे आपके वो काम बन सकते हैं। नवामसा कुंडली यह बता रही है कम्युनिकेशन प्रॉब्लम होगी। दशांशा के हिसाब से यदि बाहर से संबंधित काम करते हैं, एमएनसी में काम करते हैं, तो ये समय लाभकारी है। लव लाइफ की बात करें तो एक अजीब सा डर रहेगा रिलेशनशिप को खोने का, थोड़ा सा अनिश्चितता भरा समय रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो एक प्रैक्टिकल अप्रोच लानी पड़ेगी आपको अपने दोनों के बीच में। प्रैक्टिकलिटी से कहीं दोनों ही दूर भटक गए हैं। सेहत की बात करूं तो आपको हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं समय उनका अच्छा रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका फिर से दसवां और ग्यारहवां स्थान अत्यंत बली है, तो हफ्ते के अंत में भी कार्य क्षेत्र से, बिजनेस से कुछ ना कुछ अच्छा आपको लाभकारी प्राप्त हो सकता है। आपके लिए इस हफ्ते का उपाय यह रहेगा कि आपको सोमवार की सुबह शिवजी का ध्यान करते हुए उनको खीर का भोग लगाना है और ओम शंकराय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। अब चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ लग्न की तरफ। आपके लिए चंद्रमा दो तारीख को सुबह पाँच साढ़े पाँच के आसपास आपके लग्न में ही आके बैठ जाएंगे, यानी कि टॉरस में, और चार मई शाम के करीबन चार बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का लग्न में आना अच्छा होता है और यहाँ पे आकर उच्च के हो जाएंगे, ये और भी अच्छा है। तो कुछ ना कुछ पॉजिटिव आपके साथ हफ्ते की शुरुआत में ही हो सकता है, क्योंकि एक उच्च का ग्रह जब लग्न में बैठता है तो कुछ ना कुछ सकारात्मक होता है। दूसरा, यहाँ पे बुध होंगे जो, जो एक राजयोग बना रहे हैं, क्योंकि पंचम स्थान के स्वामी हैं। साथ ही में बुध धन भाव के भी स्वामी हैं, तो धन भाव को एक्टिवेट करते हैं चंद्रमा और और पांचवें स्थान को, तो कुछ ना कुछ बहुत ही पॉजिटिव आपके साथ हफ्ते की शुरुआत में ही हो सकता है। मंगल की दृष्टि रहेगी जो कि सातवें भाव के स्वामी हैं। बिजनेस के लिए अच्छा समय है और वैवाहिक जीवन यदि पटरी पर नहीं आ रहा था तो कुछ थोड़ा सा भी प्रयास करेंगे तो वो प्रॉब्लम भी आपकी हफ्ते की शुरुआत में ही सॉल्व हो जाएगी। समय अच्छा दिख रहा है, इसका लाभ आपको ज़रूर उठाना चाहिए, लेकिन थोड़े खर्चे आपके ज़्यादा रहेंगे। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि थोड़ा धार्मिक फील करेंगे और हो सकता है किसी मंदिर आदि में जाने का आपको अवसर प्राप्त हो। दशांशा के हिसाब से यदि आप सोशल मीडिया से जुड़ा या फिर रिसर्च बेस्ड कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए समय अच्छा है, भाग्य साथ देगा, लेकिन जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं थोड़ा अपने उत्साह पर कंट्रोल करें। वैवाहिक जीवन की बात करें तो जो भी प्रॉब्लम्स आ रही थी, जैसा मैंने शुरू में ही कहा था, उसको सॉल्व करने के लिए बहुत अच्छा समय है। जो भी पॉइंट रखना है आपको अपने लाइफ पार्टनर के सामने, एकदम असर्टिव होकर, मतलब कि एकदम कॉन्फिडेंट होकर रखिएगा, तभी वो जो मिसकम्युनिकेशन है वो दूर होगी। सेहत के हिसाब से हार्मोनल डिसऑर्डर्स, आंखों से संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, स्पेशली जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका भाग्य स्थान और कार्य स्थान अत्यंत शुभ है, तो कार्य क्षेत्र में भाग्य का साथ अवश्य मिलेगा, मैनेजमेंट का साथ अवश्य मिलेगा। चार मई शाम के चार बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके मिथुन में आ जाएंगे आपके लग्न से दूसरे घर में, और सात मई सुबह के करीबन पाँच बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का दूसरे भाव में आना अच्छा होता है, धन आगमन का सूचक है। मिथुन में थोड़े अनकंफर्टेबल रहते हैं, इसलिए अपनी सेविंग्स को लेकर थोड़े आप चिंतित रहेंगे। केतु की दृष्टि छठे भाव से यह बता रही है कि पैसे का लेन देन, मतलब कि किसी को पैसे दिए हुए थे और वहाँ से वापस नहीं आ रहे, उसको लेकर थोड़ा चिंतित आप ज़रूर होंगे। थोड़ा तनावपूर्ण आप महसूस कर सकते हैं। व्यर्थ की चिंताओं से अपने आप को जितना दूर रखेंगे उतना अच्छा रहेगा। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि थोड़ा अपनी हेल्थ पर भी फोकस कीजिए तो अच्छा रहेगा। दशांशा के हिसाब से यदि आप फाइनेंस से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से थोड़ा विश्वास अपने ऊपर और अपने रिलेशनशिप के ऊपर और बढ़ाना पड़ेगा, साथ ही में अपने पार्टनर पर भी। वैवाहिक जीवन की बात करें तो जो भी पास्ट में गलतियां हुई हैं उनको दोहराइए मत। आपको पता है कि क्या चीज़ आपके लाइफ पार्टनर को अच्छी नहीं लगती, क्या चीज़ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है, उन चीज़ों को दोहराइएगा मत। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। सर्वाष्टक की बात करो स्टूडेंट्स के लिए ये जो समय रहेगा ये अच्छा है, थोड़ा आपको प्लानिंग की ज़रूरत है। और सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है, यानी कि कार्य स्थान। वहाँ पे शनि मंगल है तो आपका अपने कार्य क्षेत्र में पूरी अथॉरिटी रहेगी हफ्ते के बीच में। सात मई को चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे सुबह के पाँच बजे के आसपास और सप्ताह के अंत तक यहीं पे रहेंगे और आ जाएंगे अपनी राशि यानी कि kark Rashi में। चंद्रमा का kark Rashi में आना अच्छा होता है, चंद्रमा का तीसरे भाव में आना अच्छा होता है, तो हफ्ते का अंतिम समय अच्छा है, रुके हुए काम बनेंगे। बृहस्पति की दृष्टि लाभ स्थान से है, ये बहुत अच्छा है। साफ बता रहा है कि कहीं ना कहीं से लाभ अर्जित होगा, क्योंकि एक तो बृहस्पति स्वराशि में है और उच्च के शुक्र के साथ बैठे हैं, तो हफ्ते का अंतिम भाग आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेके आ सकता है। नवामसा कुंडली के हिसाब से यही कहूँगा कि अपने भाई बहनों के साथ संबंधों को थोड़ा सुधारिए। दशांशा के हिसाब से यदि साइंस टेक्नोलॉजी से संबंधित कुछ काम करते हैं, कंसल्टेशन बेस्ड कुछ काम है, लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो इमोशनल कंपेटिबिलिटी पे काम कीजिएगा, एक दूसरे के भावों को समझने का प्रयास कीजिएगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से ओवर थिंकिंग से बचना है, ओवर एनालाइजिंग से बचना है। सेहत की बात करूं तो आपको डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए ये समय अच्छा है, स्पेशली जो नॉन टेक्निकल फील्ड के स्टूडेंट्स हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका नवा स्थान और दसवां स्थान अत्यंत बली है, यानी कि कार्य क्षेत्र में कुछ ना कुछ अचानक से अच्छा आपके लिए हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सोमवार को शिवजी का ध्यान करते हुए उनको फलों का भोग लगाना है, किसी भी मिठाई का भोग लगाना है और साथ ही में आपको ओम नीलकंठाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। चलते हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन लग्न के साप्ताहिक राशिफल की तरफ। दो मई की सुबह चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके लग्न से बारहवें स्थान में आ जाएंगे, यानी कि वृषभ में, टॉरस में, और चार मई शाम के करीब चार बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का बारहवें घर में आना अच्छा नहीं होता आपके लिए, क्योंकि धन भाव के स्वामी है तो बाहर से संबंधित कुछ काम करते हैं तो पैसा तो आएगा, लेकिन थोड़े खर्चे भी आपके बढ़ेंगे, क्योंकि बुध के साथ हैं, बुध आपके लग्न के स्वामी हैं, बुध भी बारहवें घर में है, चंद्रमा भी बारहवें घर में है, तो हफ्ते की शुरुआत में मानसिक एवं शारीरिक सेहत पर थोड़ा बहुत नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। आपको अपनी सेहत का भरपूर ध्यान देना है। साथ ही में हो सकता है आपके घर के किसी सदस्य को भी आ, कुछ सेहत को लेकर आ, किसी प्रॉब्लम का सामना करना पड़े। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि लोगों से थोड़ा दूर रहना चाहेंगे, लोगों से कनेक्ट नहीं कर पाएंगे हफ्ते की शुरुआत में। दशांशा के हिसाब से यदि आप इंश्योरेंस बेस्ड कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करूं तो थोड़ा अपने एक्शंस और अपने इमोशंस पर कंट्रोल कीजिएगा। भावनाओं में बहकर ओवर एक्साइटमेंट में आकर कुछ भी नहीं करना। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो जो बात मन में बहुत समय से चल रही है और नहीं कर पा रहे अपने लाइफ पार्टनर से, उस बात को डिस्कस कर लीजिएगा, आपके लाइफ पार्टनर आपकी बातों को समझ पाएंगे। सेहत की बात करूं तो आपको लिवर संबंधित रोग और हृदय संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए समय बहुत अच्छा है, जिनका कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, अच्छा समय है। सर्वाष्टक की बात करूं तो आपका आठवां और नवा स्थान अत्यंत बली है। भाग्य के भरोसे ज़्यादा मत रहिएगा हफ्ते की शुरुआत में। चार मई शाम के चार बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके लग्न में ही आके बैठ जाएंगे और सात मई सुबह के करीब पाँच बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का लग्न में आना वैसे अच्छा होता है, लेकिन क्योंकि आपके लिए दूसरे स्थान के स्वामी हैं और वहाँ से बारहवें में आ रहे हैं तो पैसों के लिए मिला जुला सा समय रहेगा। पैसा आएगा भी और पैसा जाएगा भी, क्योंकि धन स्थान के स्वामी हैं तो पैसा तो देंगे, लेकिन क्योंकि वहाँ से अपने से बारहवें में बैठे हैं तो पैसे का थोड़ा लॉस भी हो सकता है, इसीलिए थोड़ा मिला जुला सा समय है। लग्न के स्वामी से दूसरे में है तो ये थोड़ा बहुत अच्छा आपके लिए हो सकता है। आपके घर में किसी को कोई बहुत अच्छी न्यूज़ अचानक से प्राप्त हो सकती है। नवामसा कुंडली की बात करें तो थोड़ा सीरियस सा आपका व्यक्तित्व रहेगा और उसके कारण कुछ लोगों से आपके वाद विवाद भी हो सकते हैं। दशांशा कुंडली यह बता रही है कि ह्यूमन रिसोर्स से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा तनावपूर्ण माहौल रहेगा, बातें एक दूसरे की समझ नहीं पाएंगे, थोड़े झगड़े ज़्यादा होते हुए दिख रहे हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो आ, ऐसा लग रहा है कि फाइनेंस के कारण, फाइनेंस के मिसमैनेजमेंट के कारण कुछ बहस हो सकती है। अपने मनी मैनेजमेंट पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। सेहत की बात करूं तो आपको गले से संबंधित रोग और नसों से संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय बहुत अच्छा है क्योंकि भाग्य का साथ मिलेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो हफ्ते के बीच में आपको भाग्य का साथ अवश्य मिलेगा। सात मई सुबह के करीब पाँच बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से दूसरे स्थान में आके बैठ जाएंगे, यानी कि धन भाव में। चंद्रमा का दूसरे स्थान में आना अच्छा होता है। सप्ताह के अंत तक यहीं पे रहेंगे अपनी राशि में। अपनी राशि में आ रहे हैं, धन स्थान में आ रहे हैं तो पैसों से जुड़ा कुछ ना कुछ अच्छा देकर जाएंगे। बृहस्पति की दृष्टि रहेगी, पांचवी दृष्टि, और बृहस्पति बैठे हैं दसवें घर में, अपनी राशि में है, उच्च के शुक्र के साथ हैं, यानी कि कार्य क्षेत्र से काफ़ी धन अर्जित कर सकते हैं हफ्ते के अंत में। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि अपने फाइनेंसेस को थोड़ा अच्छी तरह से मैनेज कीजिए, अपनी सेविंग्स पर थोड़ा ध्यान दीजिए।
दशांशा कुंडली के हिसाब से यदि आप पब्लिक डीलिंग से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से आपको एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा प्रैक्टिकल अप्रोच, थोड़ा लॉजिकल अप्रोच अपने दोनों के बीच में आपको लानी पड़ेगी। वैवाहिक जीवन की बात करें तो आ, कुछ भी ऐसा मत कीजिएगा जिसकी ज़रूरत नहीं है। मतलब कि व्यर्थ की चीज़ें, व्यर्थ के टोका-टाकी, व्यर्थ की बातें, ये सब यदि आपने करी तो वैवाहिक जीवन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। सेहत के हिसाब से हृदय संबंधित प्रॉब्लम जिनको है थोड़ा ध्यान दें, साथ ही में जिनको हार्मोनल इश्यूज हैं उनको भी थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा नेगेटिव समय रहेगा क्योंकि आप थोड़े से कंफ्यूज रहेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका दसवां स्थान और ग्यारहवां आठवां स्थान और नवा स्थान अत्यंत बली है। आपके पिताजी की सेहत पर थोड़ा सा नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, उनकी सेहत का आपको ध्यान देना है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सोमवार को शिवजी का ध्यान करते हुए उनको लड्डुओं का भोग लगाना है, किसी भी लड्डू का भोग लगा सकते हैं। साथ ही में आपको महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करना है। अब चलते हैं कर्क यानी कि कैंसर लग्न की तरफ। आपके लिए चंद्रमा 2 मई की सुबह पाँच साढ़े पाँच के आसपास राशि परिवर्तन करेंगे और लग्न से ग्यारहवें स्थान में आकर बैठ जाएंगे। चंद्रमा का ग्यारहवें स्थान में आना अच्छा होता है और यहाँ पर उच्च के भी हो रहे हैं तो ये आपके लिए और अच्छा है। जो हफ्ते का शुरुआती भाग है आपके लिए बहुत सुखदायक रहेगा, क्योंकि लाभ स्थान में है तो कुछ ना कुछ अच्छे आपको लाभ मिलेंगे, कुछ ना कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। मंगल की दृष्टि आठवें घर से बता रही है कि अचानक से कुछ धन लाभ भी हो सकता है। मंगल आपके लिए योग कारक ग्रह है, तो चंद्रमा पर दृष्टि उनका आ, उनकी चंद्रमा पर दृष्टि कुछ ना कुछ अच्छा आपको अवश्य देके जाएगी। थोड़े खर्चों पर कंट्रोल कीजिए, गैर ज़रूरती यात्राओं पर भी थोड़ा कंट्रोल कीजिए। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि अपने सोशल सर्कल को, अपने फ्रेंड सर्कल को थोड़ा कॉम्पैक्ट कर दीजिए। यदि थोड़े से मैच्योर हो चुके हैं, 25 एज पार कर चुके हैं, तो थोड़ा अपने फ्रेंड सर्कल को कम कीजिए। मतलब कि ऐसा नहीं कि जिसने बुलाया तभी घूमने चले गए, तभी उनसे मिलने चले गए। जब बच्चे होते हैं, टीनेज होता है, कॉलेज टाइम होता है, तब ये सब चलता है। उसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ती हैं, तो थोड़ा सा अपने सोशल सर्कल को कॉम्पैक्ट कीजिए। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि यदि आप बाहर से संबंधित, सॉरी दशांशा कुंडली यह बता रही है कि यदि आप बाहर से संबंधित कुछ काम करते हैं तो आपको लाभ हो सकता है, लेकिन थोड़ा फोकस आपको बढ़ाना पड़ेगा। लव लाइफ की बात करें तो ये समय आपका ठीक ठाक दिख रहा है। आ, बस एक चीज़ कहूँगा कि थोड़ा सा ज़्यादा फोकस आपको लव लाइफ पर डालना होगा, क्योंकि बाकी सब चीज़ों पर तो आपका फोकस है और ये आपके पार्टनर भी ऑब्जर्व कर रहे हैं, लेकिन उनकी तरफ ध्यान आपका थोड़ा कम जा रहा है, इसके कारण प्रॉब्लम हो सकती है। वैवाहिक जीवन की बात करूँ तो समय अच्छा है, एक दूसरे से अच्छी बातें हो पाएंगी और एक बैलेंस आ पाएगा। सेहत के हिसाब से हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग करेगी। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, स्पेशली जो किसी कला से संबंधित पढ़ाई करते हैं, कोई भी आर्ट से संबंधित कुछ पढ़ाई करते हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से सातवां स्थान, आठवां स्थान अत्यंत बली है। मैरिड लाइफ में गुस्सा मत लाइएगा, गुस्से को बिल्कुल भी जगह मत दीजिएगा। हल्का सा भी गुस्से से आपने बात करी तो चीज़ें बहुत बिगड़ सकती हैं। चार मई शाम के करीब चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से बारहवें स्थान में आकर बैठ जाएंगे Mithun Rashi में, और सात मई सुबह के करीब पाँच बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का बारहवें में आना अच्छा नहीं होता। Mithun Rashi में है, मिथुन यानी कि बुध की राशि में भी थोड़ा अनकंफर्टेबल रहते हैं, तो हफ्ते का जो बीच का समय है आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि आपके लग्न के भी स्वामी हैं, इसलिए जो ये नेगेटिव इम्पैक्ट है ये थोड़ा सा बढ़ जाएगा। सेहत का ध्यान दें, मानसिक एवं शारीरिक सेहत का। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि घर के किसी सदस्य को यदि अकेलापन महसूस होता है तो उनके साथ टाइम स्पेंड कीजिएगा। दशांशा के हिसाब से यदि आप फाइनेंस से जुड़ा, टीचिंग से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से कुछ नयापन लाने की कोशिश कीजिएगा लव लाइफ में। जो चीज़ें, जो बातें चुभती हैं अपने पार्टनर को, वो बिल्कुल मत कीजिएगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से समय अच्छा है, किसी चीज़ का आप दोनों ही वेट कर रहे थे उसकी प्राप्ति हो सकती है। सेहत के हिसाब से एसिडिटी की प्रॉब्लम, हड्डियों से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी। सर्वाष्टक की बात स्टूडेंट्स के लिए ये जो समय है ये अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा कॉन्फिडेंस की कमी रहेगी। वैसे समय अच्छा है आपके लिए। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका अष्टम स्थान अत्यंत बली है। अकस्मात धन लाभ के योग अवश्य बनेंगे। सात मई सुबह के करीबन पाँच साढ़े पाँच बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे, लग्न में आके स्थापित हो जाएंगे और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। आपके लग्न के ही स्वामी हैं, अपनी ही राशि में आ रहे हैं, अपने ही लग्न में आ रहे हैं, तो आपके लिए ये जो हफ्ते का अंतिम समय है ये बहुत अच्छा रहेगा। नवे स्थान में बैठे बृहस्पति की दृष्टि पड़ेगी। बृहस्पति आपके लिए शुभ ग्रह हैं, भाग्य स्थान के स्वामी हैं। उनके साथ शुक्र बैठे हैं जो अपनी ही अपनी उच्च राशि में है, तो उन दोनों ग्रहों का इम्पैक्ट रहेगा चंद्रमा पर और, और आपके लग्न पर। तो हफ्ते का जो अंतिम भाग है आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। कुछ ना कुछ शुभ समाचार मिलेगा। वर्गोत्तम रहेंगे इस समय चंद्रमा, तो बहुत पॉजिटिव समय रहेगा आपके लिए। नवामसा कुंडली बता रही है अपने इमोशंस पर कंट्रोल कर पाएंगे। दशांशा के हिसाब से यदि आप रियल एस्टेट से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो बहुत अच्छा समय है, नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना हो, रिलेशनशिप को स्टेबल करना हो, अच्छा समय है। यात्रा का अवसर प्राप्त हो सकता है अपने पार्टनर के साथ। वैवाहिक जीवन की बात करें तो एक ही चीज़ कहूँगा कि यदि कुछ गलती आपसे या आपके लाइफ पार्टनर से किसी से भी हुई है और उस पर बहस हुई है तो आप थोड़ा इनिशिएटिव दिखाकर चीज़ों को सॉर्ट आउट कीजिएगा। सेहत के हिसाब से चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, भाग्य का साथ मिलेगा। सर्वाष्टक की बात करूं तो आपका सातवां और अष्टम स्थान अत्यंत बली है। बिजनेस में रिस्क लेने से बचें। आपके लिए उपाय यह है कि आपको शिवजी का ध्यान करना है सोमवार को। शिवजी को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। साथ ही में आपको ओम शंभवाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। आप चलते हैं लियो यानी कि सिंह लग्न के साप्ताहिक राशिफल की तरफ। दो मई की सुबह पाँच साढ़े पाँच के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से दसवें में आके बैठ जाएंगे यानी कि टॉरस में, और चार मई शाम के चार बजे के आसपास तक यहीं पे रहेंगे। वृषभ में उच्च के होते हैं, दसवां स्थान में, दसवें स्थान में जब भी चंद्रमा आते हैं अच्छा रिजल्ट देते हैं। उच्च के चंद्रमा आपके कार्य क्षेत्र में कुछ ना कुछ आपको अच्छा ज़रूर दे के जाएंगे, अच्छा रहेगा ये। बुध के साथ हैं जो कि लाभ स्थान के स्वामी हैं, तो लाभ अर्जित कर सकते हैं कार्य क्षेत्र से, कुछ ना कुछ बहुत पॉजिटिव कार्य क्षेत्र में हो सकता है। साथ ही में बुध धन भाव के भी स्वामी हैं, यानी कि कार्य क्षेत्र से पैसा भी आएगा। मंगल की चौथी दृष्टि रहेगी, तो क्योंकि मंगल सातवें में है तो बिजनेस के लिए भी अच्छा समय है, यानी कि जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, जो हफ्ते का शुरुआती भाग है आपके लिए बहुत पॉजिटिव दिख रहा है। मंगल क्योंकि आपके लिए बहुत शुभ है, भाग्य स्थान के स्वामी हैं और चौथे घर के स्वामी हैं, योग कारक ग्रह हैं, उनकी दृष्टि चंद्रमा पर बहुत कुछ पॉजिटिव आपके लिए देखे जा सकती है। थोड़ा गुस्से पर कंट्रोल कीजिएगा, स्पेशली अपनी प्रोफेशनल लाइफ में। नवामसा कुंडली के हिसाब से खर्चों पर कंट्रोल कीजिएगा। साफ बता रहा है कि खर्चे थोड़े ज़्यादा होंगे, थोड़े बहाव में बह जाएंगे इमोशंस के और खर्चे कर देंगे, इस पर कंट्रोल कीजिएगा। दशांशा के हिसाब से रियल एस्टेट से जुड़ा काम करते हैं लाभ होगा, मार्केटिंग संबंधित काम करते हैं तो भी लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो यदि आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही है तो किसी बड़े से, किसी मैच्योर व्यक्ति से अपने दोनों के बीच में इंटरवेंशन करने की बात कीजिए, यानी कि जिस ऐसा व्यक्ति जिस पे आप दोनों ही भरोसा करते हैं, थोड़ा मैच्योर हो, आप दोनों को जानता हो, उनके साथ बैठकर यदि डिस्कशन करेंगे तो आप अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि अब शायद आपके लेवल से ये प्रॉब्लम्स थोड़ा ऊपर जा चुकी हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो बहुत अच्छा समय नहीं है, ईगो रहेगा और अपने आप को बंधा बंधा महसूस करेंगे।
सेहत की बात करें तो आपको इन्फेक्शन तंग कर सकता है, गले से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए समय मिला जुला सा दिख रहा है, थोड़े से परेशान रहेंगे और थोड़े से सीरियस भी रहेंगे, थोड़ा सा नकारात्मक पना आपके अंदर रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा और सातवां स्थान अत्यंत बली है। कंपटीशन तो रहेगा बिजनेस में, लेकिन लाभ आपको अवश्य मिलेगा। ओवरऑल लाइफ में थोड़ा कंपटीशन इस समय आपके ज़्यादा रहेगा। चार मई शाम के करीबन चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके लग्न से ग्यारहवें में आके बैठ जाएंगे Mithun Rashi में, और सात मई सुबह के करीबन चार बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का लाभ स्थान में आना बहुत अच्छा होता है, अचानक से लाभ के योग बन सकते हैं, क्योंकि लग्न के स्वामी से तीसरे में है तो लाभ तो आपको प्राप्त होंगे, लेकिन थोड़े से उसके लिए प्रयास ज़्यादा करने पड़ेंगे। समय ये अच्छा है, इसका आपको लाभ ज़रूर उठाना चाहिए। और कोई आपका ऐसा काम जो बहुत समय से अटक रहा था वो भी इस समय में पूरा हो सकता है। सकारात्मक समय है, लाभ उठाइएगा, थोड़ी इच्छाओं पर कंट्रोल कीजिएगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि अपनी लाइफ को मैनेज करने की कोशिश करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, यानी कि एक टाइम टेबल में अपने लाइफ को बांधने का प्रयास कीजिए। दशांशा के हिसाब से यदि आप टेक्नोलॉजी से संबंधित कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो अच्छा समय है। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना हो या फिर एक स्टेबिलिटी, एक पॉजिटिविटी लानी हो रिलेशनशिप में, समय अच्छा है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा कि जो भी प्रॉब्लम आ रही है छोटी मोटी उसको सॉल्व कर लीजिए, वरना ये छोटी ही प्रॉब्लम आगे चलकर बड़ा आकार धारण कर लेगी। सेहत के हिसाब से हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग करेगी। स्टूडेंट्स के लिए मैं यही कहूँगा कि समय अच्छा है, लेकिन गुस्से पे कंट्रोल कीजिएगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका सप्तम स्थान अत्यंत बली है। सोशल लाइफ में थोड़ा सा जब बात करें, यानी कि अपने दोस्तों से या सोशली किसी से भी बात करें, इवन सोशल मीडिया पे कोई मैसेज लिखें, तो थोड़ा अपने शब्दों के चयन पर ध्यान दें, ध्यान देना आपको पड़ेगा। कुछ भी फिजूल का मत बोलिएगा या लिखिएगा। सात मई सुबह के करीबन चार पाँच, चार से पाँच के बीच में चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके बारहवें स्थान में आ जाएंगे kark Rashi में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का अपनी ही राशि में आना अच्छा होता है। विपरीत राजयोग भी बनाएंगे। बारहवें स्थान में थोड़े विचलित रहते हैं, लेकिन विपरीत राजयोग बनाते हैं आपके लिए, इसीलिए अच्छे प्रभाव भी देंगे। दूसरा, बृहस्पति भी विपरीत राजयोग बना रहे हैं, उनकी दृष्टि भी रहेगी चंद्रमा पर, यह भी अच्छा है। बृहस्पति अचानक से आपको कभी-कभी धन लाभ दे देते हैं, और क्योंकि चंद्रमा पर दृष्टि है तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी है पैसा मिलने की अचानक से, वो अचानक से आपको आप, आपके लिए बढ़ जाएगी, यानी कि इनकम के नए सोर्सेस बन सकते हैं। अचानक से कहीं पे पैसे से संबंधित अच्छी न्यूज़ आ सकती है।
आपके घर में भी किसी को धन लाभ हो सकता है। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि थोड़ा ज़्यादा सोचेंगे इस समय और सेहत भी आपकी थोड़ी सी अचानक से बिगड़ सकती है। दशांशा कुंडली यह बता रही है कि यदि आप फैशन से जुड़ा कुछ काम करते हैं या फिर इंश्योरेंस बेस्ड कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। सेहत की बात करूं तो गले से संबंधित रोग बने रहेंगे और साथ ही में आपको इनडाइजेशन की प्रॉब्लम भी रहेगी। स्टूडेंट्स के लिए ये समय थोड़ा परेशान करने वाला है क्योंकि थोड़ा अंडर कॉन्फिडेंट रहेंगे। सर्वाष्टक ये बता रहा है कि आपका छठा और सातवां स्थान अत्यंत बली है। पैसे किसी को उधार ना दें और अपने खर्चों पर भी थोड़ा कंट्रोल करें। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सोमवार को शिवजी का ध्यान करते हुए उनको खीर का भोग लगाना है और साथ ही में आपको महामृत्युंजय मंत्र का 27 बार जाप करना है। अब चलते हैं कन्या यानी कि वर्गो लग्न के साप्ताहिक राशिफल की तरफ। चंद्रमा दो तारीख की सुबह पाँच साढ़े पाँच के आसपास राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से भाग्य स्थान में यानी कि नाइन्थ हाउस में जाके बैठ जाएंगे और चार मई शाम के चार बजे के आसपास तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का भाग्य स्थान में आना अच्छा होता है। उच्च के होंगे तो अच्छा परिणाम देंगे, अचानक से भाग्य का साथ मिलेगा आपको। मंगल की दृष्टि रहेगी चंद्रमा पर इस समय। मंगल क्योंकि विपरीत राजयोग बना रहे हैं, आठवें भाव के स्वामी हैं और साथ ही में तीसरे भाव के भी स्वामी हैं, तो ये आपके लिए अच्छा परिणाम देंगे। रुके हुए काम बनेंगे आपके, दृढ़ता रहेगी, संकल्पता रहेगी। आपके लिए समय बहुत अच्छा दिख रहा है, लेकिन किसी भी चीज़ को टालिएगा मत, जो भी काम है वो उसी समय निपटा लीजिएगा। बुध यहाँ पे रहेंगे। बुध आपके लिए खुद लग्न के स्वामी हैं और दसवें भाव के स्वामी हैं, यानी कि पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ में दोनों में ही भाग्य का साथ मिलेगा, कुछ ना कुछ अच्छा हो सकता है। नवामसा कुंडली बता रही है कि थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहेगा और अपने बड़ों से थोड़ी बहस के योग बन रहे हैं, तो थोड़ा सा अपने ऊपर नियंत्रण रखिएगा। दशांशा के हिसाब से गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं, बहुत अच्छा समय है। लव लाइफ की बात करूं तो अपने आप को एक्सप्रेस कीजिएगा, अपनी बातों को एक्सप्रेस करने की कोशिश कीजिएगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से अच्छा समय है, फिजिकल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। सेहत की बात करूं तो इन्फेक्शन कोई तंग करेगा, आंखों से संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, लेकिन थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंट रहेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका पांचवा स्थान और छठा स्थान अत्यंत बली है। आपसे मैं यही कहूँगा कि ओवर थिंकिंग से बचिएगा, वरना अच्छे समय का लाभ नहीं उठा पाएंगे। चार तारीख को शाम के करीब चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से दसवें में आके बैठ जाएंगे, यानी कि Mithun Rashi में, और सात मई सुबह के करीबन चार से पाँच बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से दसवें में। चंद्रमा का दसवें में आना अच्छा होता है। मिथुन की राशि में रहेंगे, Mithun Rashi में रहेंगे, बुध की राशि में थोड़ा अनकंफर्टेबल होते हैं, फिर भी क्योंकि दसवें घर में है अच्छा प्रभाव देंगे। लग्न के स्वामी से दूसरे घर में है, ये अच्छा है। कार्य क्षेत्र से धन अर्जित कर पाएंगे, कुछ ना कुछ सकारात्मक कार्य क्षेत्र में हो सकता है। नवामसा कुंडली की बात करें तो खर्चों पर कंट्रोल करना होगा, वरना खर्चे बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। इस समय खर्चे थोड़े आपके ज़्यादा हो भी रहे होंगे, खर्चों पर कंट्रोल कीजिएगा। दशांशा कुंडली यह बता रही है कि थोड़ा ईगो ज़्यादा रहेगा कार्य क्षेत्र में, इस पर कंट्रोल कीजिएगा। लव लाइफ की बात करें तो आ, कुछ स्पेशल कीजिएगा अपने पार्टनर के लिए। ऐसा लग रहा है कि अपने भावों को अच्छी तरह से एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे। वैवाहिक जीवन की बात करें तो आ, कुछ चेंज लाने की ज़रूरत है अपने रोमांटिक लाइफ में, कुछ ना कुछ क्रिएटिव आपको करना पड़ेगा। सेहत के हिसाब से आपको इन्फेक्शन का डर बना रहेगा और नसों से संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय बेटर होगा, जो नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट्स की पढ़ाई करते हैं उनके लिए समय बहुत अच्छा है। सर्वाष्टक की बात करें तो आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, पैसों के लेन देन से आपको बचना है। सात मई सुबह के करीब पाँच बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे, आपके लग्न से ग्यारहवें में आके बैठ जाएंगे लाभ स्थान में और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का ग्यारहवें स्थान में आना अच्छा होता है। kark Rashi में होंगे, अपनी ही राशि में होंगे तो कुछ ना कुछ लाभ आपको ज़रूर देके जाएंगे। बृहस्पति की दृष्टि सप्तम स्थान से बता रही है कि आपके पब्लिक लाइफ में, बिजनेस लाइफ में कुछ ना कुछ अच्छा हो सकता है। बृहस्पति के साथ उच्च के शुक्र भी होंगे, दोनों ग्रह पंच महापुरुष योग बना रहे हैं, तो आपके लिए कुछ बहुत अच्छा हो सकता है हफ्ते के अंत में। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि क्योंकि वर्गोत्तम के चंद्रमा होंगे शुरू शुरू में, तो कुछ ना कुछ बहुत अच्छा आपके साथ पर्सनल लाइफ हो, प्रोफेशनल लाइफ हो सकता है। दशांशा के हिसाब से रियल एस्टेट से जुड़ा, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ काम करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, बाकी सारी चीज़ों को छोड़कर अपने पार्टनर पर इस समय फोकस कीजिएगा, शायद उनको आपकी ज़रूरत हो। वैवाहिक जीवन के हिसाब से अट्रैक्शन बना रहेगा, अच्छा समय है आपके लिए। सेहत की बात करूं तो आंखों से संबंधित रोग, कुछ उल्टा सीधा खाना खाने के कारण प्रॉब्लम होगी। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, काफ़ी कॉम्पिटिटिव एटीट्यूड आपका रहेगा। सर्वाष्टक की बात करूं तो आपका पांचवा स्थान, छठा स्थान फिर से अत्यंत बली है। घर के सदस्यों में यदि किसी की लड़ाई हो गई है, हो रही है, तो थोड़ा सा इंटरवीन करने की कोशिश करेंगे तो चीज़ें सुलझ जाएंगी।
आपके लिए उपाय यह है कि आपको सोमवार को शिवजी का ध्यान करते हुए उनको या तो खीर का या किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है और आपको ओम नीलकंठाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला लग्न की तरफ। आपके लिए चंद्रमा दो तारीख की सुबह करीबन पाँच बजे राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से आठवें घर में आके बैठ जाएंगे, यानी कि vrishabh Rashi में, टॉरस में, और चार मई की शाम करीबन चार बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का आठवें घर में आना बहुत अच्छा नहीं होता। यहाँ पर बुध के साथ होंगे, बुध भी थोड़ा सा अनकंफर्टेबल करते हैं चंद्रमा को, लेकिन बुध विपरीत राजयोग बना रहे हैं तो ये अच्छी चीज़ रहेगी। आ, कुछ आपके अटके हुए काम बन सकते हैं, अचानक से कहीं से कुछ शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। मंगल की दृष्टि रहेगी, मंगल सातवें भाव के स्वामी हैं और दूसरे भाव के स्वामी हैं, क्योंकि धन कारक हैं और चंद्रमा आठवें में है तो अचानक से पैसा भी आ सकता है। बिजनेस के लिए समय अच्छा रहेगा, लेकिन अपने इमोशंस पर थोड़ा आपको कंट्रोल करना पड़ेगा। लग्न के स्वामी यानी कि शुक्र से तीसरे घर में है, यानी कि पर्सनल लाइफ में जो भी इश्यूज चल रहे हैं उनको सुलझा लीजिएगा, वरना प्रॉब्लम होगी। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि थोड़ा सा आपके व्यक्तित्व में सीरियसनेस रहेगी, लोग आपको ढंग से समझ नहीं पाएंगे। दशांशा के हिसाब से यदि आप कम्युनिकेशन से जुड़ा कुछ काम करते हैं, मैनेजमेंट से जुड़ा कुछ काम करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो अपने रिलेशनशिप को एक स्टेबिलिटी दीजिए। ऐसा दिख रहा है बहुत अनस्टेबल हो गया है रिलेशनशिप, ये समय है स्टेबिलिटी पे काम करने का। वैवाहिक जीवन की बात करें तो अपने लाइफ पार्टनर के लिए कुछ स्पेशल कीजिएगा, तभी एक पॉजिटिव समय रहेगा आप दोनों के लिए। सेहत की बात करूं तो लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है क्योंकि भाग्य का साथ मिलेगा। सर्वाष्टक की बात करूं तो आपका चौथा और पांचवा स्थान अत्यंत बली है। आपके घर के किसी सदस्य को अचानक से लाभ हो सकता है। चार मई शाम के करीब चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके मिथुन में आ जाएंगे, यानी कि जेमिनाई में, और आपके लग्न से नाइन्थ हाउस में बैठेंगे। चंद्रमा का नाइन्थ हाउस में आना अच्छा होता है। भाग्य का साथ तो आपको अवश्य मिलेगा। लग्न के स्वामी से क्योंकि चौथे घर में हैं और इस समय भाग्य स्थान में बैठे हैं, प्रॉपर्टी से संबंधित आपके कुछ काम अटक रहे थे वो पूरे हो सकते हैं। घर में भी कोई प्रॉब्लम आ रही थी तो वो भी सॉल्व हो सकती है। समय अच्छा है। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि थोड़ा सा नकारात्मक होंगे इस समय, चीज़ों के नेगेटिव एस्पेक्ट्स पर ज़्यादा ध्यान रहेगा। दशांशा के हिसाब से यदि गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं या फिर एजुकेशन संबंधित कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से अपनी वाणी में मधुरता रखिएगा, अपनी वाणी में कटुता को बिल्कुल भी मत आने दीजिएगा, कड़वाहट बिल्कुल मत आने दीजिएगा दीजिएगा स्पेशली जब अपने पार्टनर से बात करते हैं। वैवाहिक जीवन में ऐसा दिख रहा है कि थोड़ी ऑनेस्टी की कमी हो गई है।
सच छुपा रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा झूठ बोलते हैं, सच को छुपाते हैं और इसका कभी ना कभी पता चल जाएगा। इस पे काम कीजिएगा। सेहत के हिसाब से आपको एक ही चीज़ कहूँगा कि नसों से संबंधित रोग तो तंग करेंगे ही, साथ ही में अपनी डाइट का भी थोड़ा ध्यान दें। स्टूडेंट्स के लिए समय बहुत अच्छा है क्योंकि आ, आपकी जो कम्युनिकेशन है वो बहुत अच्छी रहेगी और चीज़ों को रिटेन करने की पावर भी बहुत अच्छी रहेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका पांचवा स्थान अत्यंत बली है और शेयर मार्केट से लाभ अर्जित कर सकते हैं। सात मई शाह सुबह के करीबन पाँच बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से दसवें घर में आके बैठ जाएंगे, यानी कि कर्क में, अपनी ही राशि में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का कर्क में आना अच्छा होता है, दसवें घर में आना अच्छा होता है। ये समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, स्पेशली कार्य क्षेत्र में कुछ ना कुछ अच्छा हो सकता है। बृहस्पति की दृष्टि जो कि विपरीत राजयोग बना रहे हैं छठे घर में, वहाँ से पड़ेगी तो बहुत कॉम्पिटिटिव रहेंगे, अपने दुश्मनों को, अपने कॉम्पिटिटर्स को अच्छी तरह से जवाब दे पाएंगे। कोई भी काम आपको मिलता है कार्य क्षेत्र में अच्छी तरह से पूरा कर पाएंगे। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि करियर ओरिएंटेड रहेंगे, करियर पे बहुत फोकस करेंगे। दशांशा के हिसाब से मार्केटिंग से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा कि अपने इमोशंस को समझने का प्रयास कीजिए। ऐसा लग रहा है कि अपने और अपने पार्टनर के भी इमोशंस ढंग से नहीं समझ पा रहे, ना ही व्यक्त कर पा रहे हैं। वैवाहिक जीवन के हिसाब से यदि कुछ झगड़ा हुआ था तो उदारता दिखाते हुए, बड़ा दिल दिखाते हुए इनिशिएटिव लीजिए और उस झगड़े को समाप्त करने का प्रयास कीजिए। सेहत के हिसाब से सर से संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए मैं यही कहूँगा कि समय तो अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा आप कॉन्फिडेंट कम फील करेंगे, इसके कारण कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से पांचवा स्थान और चौथा स्थान अत्यंत बली है। घर में कुछ कंस्ट्रक्शन कराना चाहते थे तो उसके लिए समय अच्छा रहेगा, छोटी मोटी कंस्ट्रक्शन। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि आपको सोमवार को शिवजी का ध्यान करना है और शिवजी को खीर का भोग लगाना है और साथ ही में उनको कोई भी सफ़ेद फूल अर्पण करने हैं और शिव पंचाक्षर स्तोत्र को दो बार सुनना है। यही आपके लिए उपाय रहेगा। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक लग्न के साप्ताहिक राशिफल की तरफ। दो मई की सुबह करीबन पाँच बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से सातवें घर में आके बैठ जाएंगे, यानी कि वृषभ में, टॉरस में, और चार मई शाम के करीबन चार बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का सातवें घर में आना नॉर्मल ही होता है, न्यूट्रल होता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पर उच्च के होंगे तो आपके लिए अच्छे प्रभाव अवश्य देंगे।
यहाँ पर चंद्रमा बुध के साथ होंगे जो अष्टम भाव में रहेंगे, तो पब्लिक लाइफ में, बिजनेस में थोड़ी अनिश्चितता ज़रूर आएगी। और साथ ही में ये बुध क्योंकि ग्यारहवें स्थान के भी स्वामी हैं, तो हो सकता है इस अनिश्चितता से आपके लिए कुछ अच्छा भी हो जाए, यानी कि अचानक से कुछ लाभ हो जाए, अकस्मात धन लाभ या किसी और तरह का अचानक से लाभ आपको प्राप्त हो जाए। समय अच्छा है। मंगल की दृष्टि रहेगी। मंगल क्योंकि लग्न के स्वामी हैं आपके लिए, उनकी चौथी दृष्टि चंद्रमा पर अच्छा प्रभाव देके जाएगी। घर में कुछ अच्छा हो सकता है, घर में कुछ सकारात्मक हो सकता है, प्रॉपर्टी संबंधित कुछ काम अटक रहे थे वो पूरे हो सकते हैं। ये समय आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है, इसका लाभ उठाइएगा। लेकिन क्योंकि आ, मंगल आपके लग्न के स्वामी तो हैं ही, लेकिन छठे भाव के भी स्वामी हैं, तो हो सकता है किसी से अचानक से वाद विवाद भी हो जाए, थोड़ा गुस्सा भी ज़्यादा रहेगा। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि अपने भाई बहनों से संबंधों पर थोड़ा काम कीजिएगा, यदि बिगड़ रहे हैं तो उनको इम्प्रूव करने की कोशिश करनी है। दशांशा के हिसाब से यदि आप IT से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, कंप्यूटर संबंधित कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है, लेकिन अपने ऊपर विश्वास दिखाना होगा। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, समय अच्छा है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से थोड़ा सा नकारात्मक समय है, थोड़ा सा नेगेटिव माहौल रहेगा। अ, सेहत की बात करूं तो अ, जिनको डायबिटीज़ है थोड़ा सा ध्यान दें। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, जो गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी कर रहे हैं, समय अच्छा रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका तीसरा और चौथा स्थान अत्यंत बली है, अचानक से यात्रा करनी पड़ सकती है। चार मई अ, शाम के करीब चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे, लग्न से आठवें में आ जाएंगे Mithun Rashi में, और सात मई सुबह के पाँच बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का आठवें घर में आना बहुत अच्छा नहीं होता। मिथुन की राशि में यानी कि बुध की राशि में थोड़ा अनकंफर्टेबल रहते हैं, तो ये जो समय है थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल जाएगा। अलग अजीब अजीब से थॉट्स आएंगे, अजीब अजीब से विचार होंगे आपके। लग्न से अष्टम में चंद्रमा मानसिक सेहत पर थोड़ा नकारात्मक प्रभाव डालते हैं, तो अपनी मानसिक सेहत पर आपको ध्यान देना है। बहुत अच्छा समय तो नहीं रहेगा, थोड़ी सी चीज़ें अनस्टेबल रहेंगी। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि खर्चे थोड़े बढ़ेंगे, अपने खर्चों को लेकर बहुत परेशान रहेंगे। दशांशा के हिसाब से यदि आप रिसर्च बेस्ड कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो समय अच्छा है, पॉजिटिव समय दिख रहा है, नया रिलेशनशिप भी स्टार्ट हो सकता है और कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। वैवाहिक जीवन के हिसाब से अपने लाइफ पार्टनर के साथ अपने इमोशनल कंपैटिबिलिटी पे काम करना होगा। सेहत की बात करूं तो आपको डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, आ, बस एक चीज़ कहूँगा कि अपने रिटर्न कम्युनिकेशन पे थोड़ा काम कीजिए। सर्वाष्टक की बात करूं तो आ, आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है, तो घर में किसी ना किसी तरह की अच्छी न्यूज़ आ सकती है। सात मई सुबह के करीबन पाँच बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से नाइन्थ हाउस में आकर बैठ जाएंगे। चंद्रमा का भाग्य स्थान में आना अच्छा होता है, यहाँ पे अपनी ही राशि में होंगे, यह आपके लिए और अच्छा रहेगा। आपके लिए वैसे भी चंद्रमा एक शुभ ग्रह है, तो जब स्ट्रांग होते हैं तो अच्छे रिजल्ट देते हैं। कृष्ण पक्ष से भी निकल चुके होंगे, शुक्ल पक्ष में पूर्णिमा की तरफ बढ़ रहे होंगे, तो चंद्रमा स्ट्रांग है, भाग्य स्थान में आके बैठे हैं, तो ये जो समय रहेगा आपका हफ्ते के अंत का, वो आपके लिए बहुत सकारात्मक रहेगा। बृहस्पति की दृष्टि पांचवें घर से पड़ रही है, ये भी बहुत अच्छा है। तो हफ्ते का अंत आपके लिए अत्यंत शुभ है। थोड़ा गुस्से पर कंट्रोल कीजिएगा, क्योंकि लग्न के स्वामी जो कि मंगल है उनसे छठे में बैठे हैं। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि भाग्य का साथ तो मिलेगा, लेकिन थोड़ा स्पिरिचुअलिटी की तरफ भी जाइएगा, वहाँ से आपको बहुत मदद मिलेगी। दशांशा के हिसाब से यदि गवर्नमेंट सेक्टर में काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करूं तो यदि कुछ नकारात्मकता आ रही थी वो बहुत हद तक आप सॉल्व कर लेंगे, चीज़ों को आराम से सेटल कर लेंगे। वैवाहिक जीवन के हिसाब से ऐसा कुछ होगा जो आप दोनों को ही वेट कराएगा, जिसके कारण थोड़ी फ्रस्ट्रेशन हो सकती है। सेहत की बात करूं तो लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, स्पेशली जो कला से संबंधित कुछ भी पढ़ाई करते हैं। सर्वाष्टक बता रहा है कि आपका तीसरा और चौथा स्थान अत्यंत बली है। यात्रा करते हैं तो थोड़ा ध्यानपूर्वक आपको ड्राइव करना है। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि आपको सोमवार को शिवजी का ध्यान करना है, शिवजी को खीर का भोग लगाना है और ओम नीलकंठाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि धनु लग्न के साप्ताहिक राशिफल की तरफ। चंद्रमा 2 मई को सुबह ही राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से छठे भाव में आके बैठ जाएंगे और 4 मई शाम के करीबन 4 बजे तक यहीं पे रहेंगे, यानी कि vrishabh Rashi में। टॉरस में उच्च के होते हैं चंद्रमा, लेकिन छठे भाव में थोड़े परेशान रहते हैं। लेकिन अच्छी चीज़ है कि यहाँ पर विपरीत राजयोग बनाएंगे आपके लिए, ये पॉजिटिव है। मंगल की दृष्टि रहेगी, मंगल आपके लिए 12वें स्थान के स्वामी हैं और 5वें स्थान के स्वामी हैं। वैसे आपके लगने के लिए अच्छे ग्रह हैं और तीसरे भाव में बैठे हैं, तीसरे भाव में बहुत मजबूत होते हैं, तो वहाँ से दृष्टि डालेंगे चंद्रमा पर तो आपके अंदर एक बहुत ही अच्छी will power रहेगी। अपने लाइफ के छोटे मोटे मसले, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आप बहुत अच्छी तरह से हेल्प सॉल्व कर पाएंगे और अपनी लाइफ को आगे बढ़ाने के लिए तत्पर रहेंगे। आपके लिए समय अच्छा है। लग्न के स्वामी बृहस्पति से भी तीसरे में रहेंगे, तो ये भी बता रहा है कि आप अपने कई रुके हुए काम अच्छी तरह से पूरे कर पाएंगे। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि थोड़े से कंफ्यूज रहेंगे और अचानक से कभी-कभी बहुत ओवर कॉन्फिडेंट भी रहते हैं। थोड़े मानसिक तौर पर अनस्टेबल रहेंगे, कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। दशांशा के हिसाब से यदि आप फैशन इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करूं तो अच्छा समय नहीं है, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम, थोड़े बहुत विघ्न, थोड़ी बहुत रुकावटें आ सकती है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से जो भी प्रॉब्लम्स चल रही थी उसका एक पीसफुल समझौता आप करने की कोशिश कीजिएगा, चीज़ों को ज़्यादा बढ़ाइएगा मत। सेहत के हिसाब से आपको रक्त संबंधित विकार और लिवर संबंधित प्रॉब्लम तंग कर सकती है। स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा। कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपका कोई है तो अच्छा कर पाएंगे। सर्वाष्टक ये बता रहा है कि आपका दूसरा स्थान और तीसरा स्थान अत्यंत बली है। पैसों से जुड़े कुछ काम आपके यदि अटक रहे थे तो पूरा कोशिश कीजिएगा कि हफ्ते के अंत में ही उनको सुलझा लिया जाए। चार मई शाम के करीब चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से सप्तम में, सातवें घर में आके बैठ जाएंगे Mithun Rashi में, और सप्ताह के आ, सात तारीख तक यहीं पे रहेंगे। सात तारीख की सुबह करीबन पाँच बजे तक। चंद्रमा का सातवें घर में आना वैसे न्यूट्रल ही होता है। आठवें घर के स्वामी हैं और सप्तम में आ रहे हैं तो बिजनेस में थोड़ी अनिश्चितता आ सकती है और मैरिड लाइफ में भी थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, थोड़ा बहुत अनस्टेबिलिटी आ सकती है। लग्न के स्वामी से चौथे में है यानी कि बृहस्पति से, तो घर में कुछ ना कुछ पॉजिटिव हो सकता है किसी फैमिली मेंबर के साथ। लग्न के स्वामी से चौथे में होना यह भी बताता है कि हो सकता है आपके मा, माता जी की मानसिक सेहत पर थोड़ा सा नकारात्मक प्रभाव पड़ जाए, उनकी सेहत का आपको ध्यान देना चाहिए। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि यदि आप देश से बाहर जाने का प्रयास कर रहे थे तो कुछ ना कुछ सकारात्मक हो सकता है। दशांशा के हिसाब से यदि आप मैनेजमेंट से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। सेहत की बात करूं तो आपको नसों से संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, स्पेशली जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। सर्वाष्टक की बात करूं तो आपका तीसरा स्थान बहुत ज़्यादा ही स्ट्रांग है। अपनी हॉबीज़ पर भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा। सात मई सुबह के करीबन पाँच बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे, लग्न से आठवें में आके बैठ जाएंगे और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का आठवें में आना वैसे तो अच्छा नहीं होता, लेकिन आपके लिए जब आठवें में आते हैं, विपरीत राजयोग बनाते हैं तो ये अच्छा है। ऊपर से लग्न के स्वामी बृहस्पति की दृष्टि रहेगी, ये भी बहुत अच्छा है। लग्न के स्वामी से प्रोटेक्शन मिलेगी, रुके हुए काम आगे बढ़ेंगे। फैमिली लाइफ में कुछ सकारात्मक अचानक से हो सकता है और इमोशनली यदि थोड़ा लो फील कर रहे थे तो इस समय उसमें भी काफ़ी हद तक सुधार आएगा। लेकिन क्योंकि अष्टम के चंद्रमा है, थोड़ा सा पापयुक्त तो होते हैं यहाँ पे, तो कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि आ, कुछ नॉलेज गेन करने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। दशांशा के हिसाब से यदि आप रियल एस्टेट से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो यदि कुछ प्रयास कर रहे थे अपने दोनों के बीच में जो भी प्रॉब्लम आ रही है उसको सॉल्व करने के लिए और अभी अच्छे रिजल्ट नहीं मिल रहे, कोई बात नहीं, अपने प्रयास को जारी रखिए। वैवाहिक जीवन के हिसाब से थोड़ी विश्वास की कमी होगी, उसके कारण थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। सेहत की बात करूं तो आपको लोअर बॉडी में थोड़ी दर्द रहेगी और साथ ही में स्लीप डिसऑर्डर्स भी तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। बस एक चीज़ कहूँगा कि अपने टाइम टेबल को थोड़ा सेट करने की कोशिश कीजिए। सर्वाष्टक के हिसाब से दूसरा स्थान और तीसरा स्थान अत्यंत बली है। इन्वेस्टमेंट के बारे में हफ्ते के अंत में मत सोचिएगा। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि आपको शिवजी का ध्यान करना है, शिव चालीसा का तीन बार पाठ करना है और शिवजी को पंचामृत का भोग लगाना है। अब चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर लग्न के साप्ताहिक राशिफल की तरफ। दो मई को चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे सुबह सुबह पाँच बजे के आसपास और आपके लग्न से पांचवें घर में आकर बैठ जाएंगे। चंद्रमा का पांचवें घर में आना अच्छा ही होता है। यहाँ पर रहेंगे चार मई की शाम तक, चार बजे तक, और यहाँ पे उच्च के रहेंगे क्योंकि लक्ष्मी स्थान है, त्रिकोण स्थान है, यहाँ पे चंद्रमा अच्छे फल देते ही हैं और आपके लिए क्योंकि एक केंद्र के स्वामी भी हैं तो ये राजयोग भी बन रहा है। और यहाँ पे बुध के साथ होंगे जो कि नाइन्थ हाउस के स्वामी हैं, त्रिकोण स्थान है, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो हफ्ते की शुरुआत आपके लिए बहुत सकारात्मक दिख रही है, इसका लाभ आपको अवश्य उठाना है। लेकिन बुध तीसरे छठे भाव के भी स्वामी हैं तो कुछ लोगों से वाद विवाद ज़्यादा हो सकते हैं। मंगल की दृष्टि दूसरे घर से यह बता रही है कि आपको लाभ होगा क्योंकि मंगल लाभ स्थान के स्वामी हैं और धन स्थान में बैठे हैं तो धन का लाभ अचानक से आपको हफ्ते की शुरुआत में हो सकता है। समय अच्छा दिख रहा है, लाभ उठाइएगा। नवामसा कुंडली बता रही है इमोशंस पर कंट्रोल रखना होगा वरना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। दशांशा के हिसाब से इंटरनेट, कंप्यूटर, सोशल मीडिया से जुड़ा काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करूं तो कुछ सकारात्मक चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं जो कि आपके लिए बहुत पॉजिटिव रहेंगे। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो बहुत अच्छा समय है, कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी, अच्छा समय है, फिजिकल, इमोशनल, मेंटल हर लेवल पर कनेक्ट कर पाएंगे। सेहत की बात करूं तो आपको चेस्ट संबंधित रोग और लोअर बैक में थोड़ा दर्द रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए समय ठीक ठाक है, जो नॉन टेक्निकल सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ज़्यादा अच्छा समय रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका प्रथम स्थान यानी कि लग्न और दूसरा स्थान अत्यंत बली है, इसलिए पैसों से संबंधित कुछ बहुत अच्छा हो सकता है। चार मई शाम के चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके लग्न से छठे भाव में आकर बैठ जाएंगे और सात मई सुबह के करीबन पाँच बजे तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का छठे में आना वैसे अच्छा नहीं होता क्योंकि यहाँ पे चंद्रमा काफ़ी पीड़ित रहते हैं और आपके लिए क्योंकि सातवें स्थान के स्वामी हैं तो बिजनेस में कुछ ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा स्पेशली, और सोशल लाइफ पे आपका थोड़ा इसका नेगेटिव इम्पैक्ट बढ़ सकता है। लग्न के स्वामी से पांचवें स्थान में है, ये थोड़ी बहुत अच्छी चीज़ है। शेयर मार्केट आदि से थोड़ा बहुत लाभ कमा सकते हैं। नवामसा कुंडली की बात करें तो एक ही चीज़ कहूँगा कि थोड़ा करियर पे फोकस ज़्यादा कीजिएगा क्योंकि वो इस समय आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए। दशांशा के हिसाब से यदि मार्केटिंग संबंधित काम करते हैं तो लाभ होगा। सेहत की बात करूं तो आपको चेस्ट संबंधित रोग बने रहेंगे और कफ रोग भी थोड़ा तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं कुछ ना कुछ अच्छा हो सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका धन स्थान अत्यंत बली है, तो ये समय भी बता रहा है कि धन के संबंध में तो कुछ अच्छा हो सकता है, लेकिन फिजूल खर्ची से बचना है। सात मई सुबह के करीबन पाँच बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे, लग्न से सातवें में आके बैठ जाएंगे और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का सातवें में आना न्यूट्रल होता है, लेकिन आपके लिए क्योंकि अपनी राशि में ही आते हैं यहाँ पर तो अच्छा होता है और राजयोग भी बनता है क्योंकि केंद्र के स्वामी केंद्र में है, तो ये समय अच्छा रहेगा। बृहस्पति की दृष्टि इसको और सकारात्मक बनाएगी, तीसरे घर में बैठे बृहस्पति दृष्टि करेंगे तो ये समय भी आपके लिए बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एक ही चीज़ कहूँगा कि अपनी सोशल इमेज को थोड़ा इम्प्रूव करने की कोशिश कीजिए। नवामसा कुंडली यह बता रही है, कंफर्म कर रही है कि आपको अपनी पब्लिक इमेज, सोशल इमेज पर काम करना होगा। दशांशा के हिसाब से यदि कम्युनिकेशन आईटी से जुड़ा कुछ काम करते हैं, ट्रांसपोर्ट संबंधित कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करूं तो नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए समय अच्छा रहेगा, अपॉर्चुनिटी प्राप्त हो सकती है। और जो लोग वैवाहिक हैं और जिनके वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनको अब किसी और की हेल्प की ज़रूरत है, यानी कि किसी घर के बड़े या किसी प्रोफेशनल काउंसलर की। सेहत के हिसाब से आपको चेस्ट संबंधित रोग बने रहेंगे और सर से संबंधित रोग भी तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए मैं यही कहूँगा कि अपने टाइम टेबल को थोड़ा मैनेज करिएगा तो अच्छा रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से प्रथम स्थान यानी कि लग्न और दूसरा स्थान फिर से बहुत बली है, क्योंकि दूसरा स्थान पूरे हफ्ते में बली आ रहा है तो पैसों के संबंध में कुछ अच्छा आपको इस हफ्ते अचानक से प्राप्त हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको सोमवार को शिव जी का ध्यान करते हुए शिव चालीसा और भैरव चालीसा का एक एक बार पाठ करना है। शिव जी को किसी भी फल का भोग लगाना है। अब चलते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस के साप्ताहिक राशिफल की तरफ। दो मई की सुबह पाँच बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके लग्न से चौथे घर में आके बैठ जाएंगे vrishabh Rashi में, और चार तारीख शाम के करीब चार बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का चौथे घर में आना अच्छा होता है, उच्च के होंगे ये और भी अच्छा है, लेकिन जैसा मैं हर बार बताता हूँ, चौथे घर में जब भी चंद्रमा आते हैं तो उन पर कार को भावनाशाय दोष लगता है, चंद्रमा पर कुछ ज़्यादा ही लगता है। बुध के साथ होंगे थोड़ा सा अनकंफर्टेबल रहते हैं। तो वैसे तो सब अच्छा है, लेकिन आपके माता जी की सेहत पर, आपकी मानसिक सेहत पर थोड़ा इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। मंगल की दृष्टि रहेगी जो कि लग्न में लग्न के स्वामी के साथ बैठे हैं। मंगल दसवें भाव के स्वामी है तो करियर में कुछ अच्छा हो सकता है, कुछ सिग्निफिकेंट हो सकता है। और साथ ही में मंगल आपके लिए तीसरे भाव के स्वामी है तो will power अच्छी रहेगी, यात्रा के योग भी आपके लिए बनेंगे। तो अच्छा समय है, थोड़े अपनी मानसिक सेहत का, माता जी की सेहत का ध्यान दें। नवामसा कुंडली बता रही है कि खर्चों पर कंट्रोल करना होगा, अनिवार्य होगा, क्योंकि शायद खर्चे थोड़े बढ़ रहे हैं। दशांशा के हिसाब से इंटरनेट, सोशल मीडिया, बाहर से संबंधित कुछ भी काम करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ की बात करूँ तो कोई भी बहुत महत्वपूर्ण बात मत कीजिएगा या डिस्कशन मत कीजिएगा, क्योंकि शायद उसके लिए सही समय नहीं होगा, बल्कि जितना कम बात करेंगे उतना अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करूँ तो अच्छा समय है, लेकिन यदि थोड़ी बहुत भी प्रॉब्लम आ रही हो तो घर के बड़ों को इन्वॉल्व कर कर चीज़ों को सॉल्व कर लें। सेहत यह बता रही है कि आपको डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स और पैरों से संबंधित रोग, लोअर बॉडी में कोई रोग तंग कर सकता है। स्टूडेंट्स के लिए समय ठीक ठाक है। जो स्टूडेंट्स देश से बाहर जाना चाहते थे उनके लिए कुछ अच्छा हो सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से बारहवां और ग्यारहवां स्थान, बारहवां और लग्न अत्यंत स्ट्रांग है, तो जैसा मैंने कहा खर्चों पर कंट्रोल अवश्य कीजिएगा। चार मई शाम के चार बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके पाँचवें स्थान में आ जाएंगे लग्न से, यानी कि Mithun Rashi में, और सात तारीख की सुबह पाँच बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का पाँचवें स्थान में आना ठीक ठाक होता है, बल्कि अच्छा ही होता है। लेकिन एक चीज़ कहूँगा आपसे, क्योंकि मिथुन की राशि में है, Mithun Rashi में है, बुध की राशि में है, तो कभी-कभी जब पाँचवें स्थान में यहाँ पे आते हैं चंद्रमा तो ओवर थिंकिंग बहुत कराते हैं। वैसे यहाँ पे आते हैं चंद्रमा तो अच्छा प्रभाव भी देते हैं, लेकिन मिथुन में है, बुध की राशि में हमेशा अनकंफर्टेबल रहते हैं। तो कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, ओवर थिंकिंग मत कीजिएगा, वरना तो आपके लिए समय ठीक ही है। लग्न के स्वामी से पंचम में है तो शेयर मार्केट आदि से कुछ लाभ अर्जित कर सकते हैं। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि भाग्य का साथ अचानक कहीं पर मिल सकता है। दशांशा के हिसाब से यदि आप आ, एडवर्टीजमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं, कुछ भी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं, समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ के हिसाब से यदि प्रॉब्लम्स चल रही थी तो सॉल्व हो सकती हैं, उसके लिए समय अच्छा है। वैवाहिक जीवन के हिसाब से यदि फैमिली प्लानिंग के बारे में सोच रहे थे तो ये समय सबसे अच्छा रहेगा, अच्छी तरह से चीज़ों को आगे लेके जा सकते हैं। सेहत यह बता रही है कि एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी और गले से संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय ठीक ठाक है, गुस्सा ज़्यादा रहेगा, लेकिन यदि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो कुछ ना कुछ सकारात्मक हो सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका लग्न बहुत स्ट्रांग है तो ये अच्छी चीज़ है। ऊर्जा काफ़ी रहेगी, अपनी ऊर्जा का अच्छी तरह से यूटिलाइजेशन कीजिएगा। सात तारीख सुबह के करीबन पाँच बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे, लग्न से छठे में आके बैठ जाएंगे और सप्ताह के अंत तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का छठे में आना वैसे तो अच्छा नहीं होता, लेकिन विपरीत राजयोग बनाते हैं आपके लिए जब यहाँ पे आते हैं तो ये कुछ ना कुछ अच्छा दे के जाएंगे। बृहस्पति दो बृहस्पति जो कि आपके लिए स्पेशल धन कारक हैं, लाभ स्थान और धन स्थान दोनों के स्वामी हैं, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है क्योंकि अर्थ त्रिकोण में ही बैठे हैं चंद्रमा, यानी कि दो छः दस अर्थ त्रिकोण होता है, छठे में बैठे हैं तो पैसे से संबंधित कुछ काम अटक रहे थे वो पूरे हो सकते हैं। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि आपको अपनी पर्सनल लाइफ को थोड़ा मैनेज करना पड़ेगा। दशांशा के हिसाब से फाइनेंस संबंधित काम करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो यहाँ पे भी यही दिख रहा है कि यदि बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी तो चीज़ें अब सकारात्मक रास्ते पर निकल पड़ेंगी। वैवाहिक जीवन के हिसाब से कम्युनिकेशन थोड़ा बेटर कीजिएगा, कम्युनिकेशन प्रॉब्लम हो सकती है। आपको सेहत के हिसाब से लोअर बॉडी में कोई प्रॉब्लम तंग करेगी और रक्त विकार भी तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा नेगेटिव समय रहेगा क्योंकि थोड़ा अंडर कॉन्फिडेंट और कंफ्यूज फील करेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से बारहवां और लग्न फिर से बहुत स्ट्रांग है, खर्चों पर तो कंट्रोल करना ही है और थोड़ी यदि यात्रा करते हैं तो भी थोड़ा ध्यानपूर्वक आपको करना है, फिजूल की यात्राएं अवॉइड कीजिए। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि आपको सोमवार को शिव शिवजी का ध्यान करना है और शिवजी को खीर का भोग लगाना है, शिवजी को बेलपत्र अर्पण करने हैं और साथ ही में आपको शिव चालीसा का तीन बार पाठ करना है। अब चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन लग्न के साप्ताहिक राशिफल की तरफ। दो मई को चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे सुबह सुबह यानी कि पाँच बजे के आसपास और चार मई चार मई शाम के करीबन चार बजे तक यहीं पर रहेंगे। vrishabh Rashi में उच्च के चंद्रमा का तीसरे घर में आना अच्छा होता है।
उच्च के रहेंगे या आपके लिए और अच्छा रहेगा। मंगल की दृष्टि रहेगी बारहवें घर से। मंगल आपके लिए अच्छे ग्रह हैं, शुभ ग्रह हैं, क्योंकि धनस्थान के स्वामी हैं और भाग्य स्थान के स्वामी हैं। बारहवें में बैठे हैं तो थोड़ा सा नकारात्मकता आ सकती है, लेकिन फिर भी क्योंकि भाग्य स्थान के स्वामी हैं तो भाग्य का साथ तो अवश्य मिलेगा। और यदि बाहर से संबंधित कुछ काम करते हैं तो पैसा आएगा। तो ये समय आपके लिए अच्छा है। बुध के साथ बैठे हैं चंद्रमा। बुध आपके चौथे और सातवें घर के स्वामी है तो बिजनेस के लिए अच्छा समय है, प्रॉपर्टी संबंधित कुछ अच्छा हो सकता है। नवामसा कुंडली बता रही है थोड़ा गुस्सा ज़्यादा रहेगा, फ्रस्ट्रेशन थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा। दशांशा के हिसाब से यदि कम्युनिकेशन संबंधित काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ पे चलते हैं। लव लाइफ के हिसाब से एक ही चीज़ कहूँगा कि नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए बहुत अच्छा समय है और जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनसे मैं यही कहूँगा कि थोड़ी अपनी कम्युनिकेशन क्लियर कीजिए। वैवाहिक जीवन के हिसाब से समय अच्छा है, आ, लेकिन कोई बड़ा निर्णय मत लीजिएगा। ये स्पेशली उनके लिए कह रहा हूँ जिनके लिए रिसेंटली कुछ प्रॉब्लम्स आई थी वैवाहिक जीवन में, तो इमोशंस में बह के कोई बड़ा निर्णय लेने के बारे में मत सोचें। समय के साथ चीज़ें ठीक हो जाती हैं। सेहत की बात करूं तो आपको उल्टा सीधा खाना खाने के कारण कोई प्रॉब्लम हो सकती है, कोई इन्फेक्शन हो सकता है। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा मिला जुला समय रहेगा हफ्ते की जो शुरुआती समय है, क्योंकि वहाँ पे कॉन्फिडेंस थोड़ा आपका कम रहेगा, कम्युनिकेशन प्रॉब्लम्स रहेंगी। चार मई सुबह शाम के करीबन चार बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके लग्न से चौथे में आ जाएंगे, यानी कि जेमिनाई में, मिथुन में, जेमिनाई में। और सात तारीख सुबह के करीबन पाँच बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से चौथे घर में। चंद्रमा का चौथे घर में आना अच्छा होता है, लेकिन कारको भावनाशाय दोष लगता है, तो अपने माताजी की मानसिक और शारीरिक सेहत का ध्यान देना है, अपनी मानसिक सेहत का ध्यान देना है, क्योंकि प्रॉपर्टी के भाव में है, प्रॉपर्टी से लाभ हो सकता है, प्रॉपर्टी संबंधित कुछ काम अटक रहे थे वो पूरे हो सकते हैं। लग्न के स्वामी से चौथे घर में है, यानी कि कुछ ना कुछ खुशियाँ प्राप्त होंगी, कुछ ना कुछ सेटिस्फेक्शन प्राप्त होगी, कुछ ना कुछ ऐसी अच्छी न्यूज़ आपको मिल सकती है जिसका बहुत समय से वेट कर रहे थे। ये समय अच्छा है आपके लिए। माता जी की सेहत का ध्यान दीजिएगा। नवामसा कुंडली बता रही है अपनी कम्युनिकेशन पर काम करना होगा, मिसकम्युनिकेशन हो जाती है ऐसा लग रहा है। दशांशा के हिसाब से यदि आप ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़ा या कंसल्टेशन से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, अपनी शब्दों का चयन बहुत अच्छी तरह से कीजिएगा। असर्टिव होकर बात करनी है, कॉन्फिडेंट होकर बात करनी है अपने पार्टनर से, वरना वो आपकी बातों को ज़्यादा मूल्य नहीं देंगे। वैवाहिक जीवन के लिए समय अच्छा है, कंपैटिबिलिटी अच्छी रहेगी। सेहत के हिसाब से हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग कर सकते हैं और आँखों से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं।
स्टूडेंट्स के लिए समय थोड़ा बेटर ज़रूर होगा, अभी भी, लेकिन थोड़ी कन्फ्यूजन की स्थिति रहेगी। ऐसा लग रहा है कि कई चीज़ें चल रही होंगी दिमाग में जो आपको काफ़ी कंफ्यूज कर सकती हैं। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है। थोड़ा सा अपने खर्चों पर कंट्रोल करेंगे तो अच्छा रहेगा। सात मई सुबह के करीब पाँच बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे, आपके लग्न से पाँचवें स्थान में आके बैठ जाएंगे, यानी कि kark Rashi में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का पाँचवें में आना अच्छा होता है और क्योंकि यहाँ पे अपनी ही राशि में होंगे तो ये आपके लिए और अच्छा है। आपके लिए एक स्पेशल ग्रह है चंद्रमा, क्योंकि केवल त्रिकोण के स्वामी हैं, तो एक नेचुरली ही आपके बहुत शुभ ग्रह बन जाते हैं, क्योंकि इनका कोई और स्वामित्व नहीं है, सिर्फ पाँचवें का स्वामित्व है। तो यदि अच्छी पोजीशन में होते हैं तो आपको अच्छे फल देते हैं। यहाँ पे अच्छी पोजीशन में है, स्वराशि में है, शुक्ल पक्ष में होंगे, तो ये समय आपके लिए अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा। और क्योंकि बृहस्पति जो कि लग्न के स्वामी हैं उनकी दृष्टि रहेगी, बृहस्पति महापुरुष योग बना रहे हैं, शुक्र के साथ हैं जो उच्च के हैं, शुक्र भी महापुरुष योग बना रहे हैं, तो ये समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। एक चीज़ कहूँगा कि अपने विचारों को जितना सकारात्मक रखेंगे, पॉजिटिव रखेंगे, उतना आपके लिए अच्छा होगा। बुरा सोचेंगे तो बुरा होगा। नवामसा के हिसाब से यदि आप कुछ लिखने का काम स्टार्ट करना चाहते थे तो उसके लिए समय अच्छा है, क्रिएटिव रहेंगे। दशांशा कुंडली बता रही है कंसल्टेशन बेस्ड या ग्रोसरी से संबंधित कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करूं तो अपने पार्टनर के मूड को समझ के ही कोई उनसे बात कीजिएगा, वरना थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। वैवाहिक जीवन की जहाँ तक बात है, अपने लाइफ पार्टनर को और समझने की कोशिश कीजिए, यदि स्पेशली यदि आपकी शादी अभी अभी हुई है। सेहत में आपको इन्फेक्शन तंग करेगा और कोई पुरानी बीमारी भी वापस आ सकती है जो आपको थोड़ा बहुत तंग करेगी। स्टूडेंट्स के लिए हफ्ते के अंत का समय फिर भी अच्छा रहेगा। यहाँ पे चीज़ें काफ़ी सकारात्मक रहेंगी। कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम यदि आपका है तो उसमें अच्छा कर पाएंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका लाभ स्थान और बारहवां स्थान अत्यंत शुभ है। थोड़ा खर्चा ज़्यादा होगा, लेकिन क्योंकि दोनों ही स्ट्रांग है तो यदि देश से बाहर से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो अचानक से लाभ होगा। आपके लिए उपाय यह रहेगा कि आपको शिवजी का ध्यान करते हुए उनको खीर का भोग लगाना है और साथ ही में उनको आपको गुड़ का भी भोग लगाना है और ओम शंकराय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। तो ये था मेष से लेकर मीन तक का saptahik rashifal. चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगली वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।